So welcome back to the channel guys आप लोग देख रहे हो मोटर बुल का एक और वीडियो और वीडियो के फ्रेम में आप लोगों को एक गाड़ी मैं आज आप लोगों के सामने लेकर के आया हूँ। कार कौन सी है? बहुत से भाई पहचान गए हैं इस गाड़ी को कौन सी है। बहुत से भाई हैं जो नहीं पहचान पाए हैं। तो बेसिकली आज भाई मैं नेक्सा के शोरूम में आया हुआ हूँ और यहाँ पर इस गाड़ी की वीडियो बना रहा हूँ। कौन सी गाड़ी है ये बात तो भाई कुछ भाई जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं, वो एक अलग मैटर है। लेकिन सबसे पहली बात मैं आप लोगों से करना चाहता हूँ, देखिए हम कार लेने जाते हैं, बहुत बड़ा सपना होता है भाई हमारा एक गाड़ी लेने का। और देखो इंडिया में जो ट्रेंड चल रहा है प्रेजेंट टाइम पे एक एसयूवी खरीदने का, वो बहुत ज़्यादा रफ्तार पकड़ रहा है भाई। लोग हैचबैक कार पहले बड़ी मुश्किल से खरीद पाते थे। बड़ी मुश्किल से मेरा मतलब है भाई कि एक मिडिल क्लास बंदा जो होता है, एक लोअर मिडिल क्लास पर्सन जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, वो बंदा जब कार लेने का सोचता था तो सबसे पहले उसके माइंड में आती थी भाई एक हैचबैक गाड़ी, ठीक है, क्योंकि उसके बजट, इसके पॉकेट में वही कार समा जाती थी, ठीक है। उसके बाद यानी कि उससे अपग्रेड करके कोई सी भी गाड़ी वो नहीं खरीद पाता था। रीज़न होता था कि गाड़ियों के प्राइस बहुत ज़्यादा अपग्रेडेबल होते थे। और एक और रीज़न है, मार्केट में लिमिटेड प्रोडक्ट होते थे, ठीक है। यानी लिमिटेड प्रोडक्ट का मतलब है कि कार कंपनीज गाड़ियाँ बनाती तो थी लेकिन लिमिटेड गाड़ियाँ बनाती थी। लेकिन आज ऐसा नहीं है, मारुति में ही आप लोगों को अरीना और नेक्सा, जबकि नेक्सा में पहले आप लोगों को सिर्फ बलेनो ही दिखती थी, बलेनो ने ही नेक्सा को इंट्रोड्यूस किया है। लेकिन प्रेजेंट टाइम पे भाई पूरा माहौल कुछ और है, आप देख सकते हो, ठीक है, माहौल ही कुछ और है प्रेजेंट टाइम पे। अब भाई देखो ये कार जो मैं आप लोगों के सामने लेकर के आया हूँ, इसकी वीडियो कुछ ही दिन पहले मैंने चैनल पे डाला है। यही कार थी लेकिन वेरिएंट चेंज था। तो भाई बात कर रहे हैं all new Grand Vitara Nexa की तरफ से आने वाली all new Maruti Suzuki Grand Vitara. तो भाई इस गाड़ी में आपको क्या ऐसा मिल जाता है और मैं किस वेरिएंट की बेसिकली बात कर रहा हूँ और क्यों मैं इस गाड़ी को ही आप लोगों के सामने लेकर के आ रहा हूँ। तो देखो, सो थोड़े दिन पहले जब मैंने ग्रैंड विटारा के जेटा वेरिएंट की वीडियो आप लोगों के सामने इंट्रोड्यूस करी थी तो उसमें मैंने बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को समझाया था कि इस गाड़ी में आप लोगों को स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड नाम की टेक्नोलॉजी मिल जाती है और स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के साथ साथ स्मार्ट हाइब्रिड नाम की टेक्नोलॉजी भी मिल जाती है। दोनों ही टेक्नोलॉजी को मैंने समझाया था कि स्मार्ट हाइब्रिड में छोटी बैटरी होती है और स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड में आप लोगों को बड़ी बैटरी दी जाती है, ठीक है। ट्रांसमिशन की अगर बात करते हैं तो मैनुअल के साथ साथ ऑटोमेटिक में भी आप लोगों को एक गाड़ी मिल जाती है और उसके साथ आईसीवीटी जो मारुति का एक नया ट्रांसमिशन है वो भी आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाता है, ठीक है। ये सारी बातें हो गई। तो जो वीडियो आप लोगों ने गाड़ी की देखी थी कुछ ही दिन पहले मेरे चैनल पे, वो थी भाई ये कार, ठीक है। अब ये इसका जेटा वेरिएंट है, ऑल न्यू जेटा वेरिएंट आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है, व्हाइट कलर में खड़ा है और इसकी वीडियो ऑलरेडी आप देख चुके हो। लेकिन इसमें फीचर्स आप लोगों को क्या एक्स्ट्रा मिल जाते हैं अगर आप कंपेयर करते हो ग्रैंड विटारा के बेस वेरिएंट से। यस बॉस, ये जो गाड़ी आप लोग यहाँ पे खड़ी देख रहे हो ये बिल्कुल ग्रैंड विटारा का बेसिक वेरिएंट है। और बेसिक वेरिएंट में क्या फीचर्स हैं, क्या नया है, क्या पुराना है और किन फीचरों की वजह से मैं कहता हूँ कि अगर आप लोग ग्रैंड विटारा खरीदने शोरूम में जाते हो, यानी कि नेक्सा के शोरूम में जाते हो, तो आप लोगों को डीलरशिप पे पहले फर्स्ट टाइम पे ग्रैंड विटारा का बेस वेरिएंट यानी Sigma देख लेना चाहिए। बेसिकली चार वेरिएंट गाड़ी में आते हैं, Sigma, Delta, Zeta and Alpha. Zeta इधर खड़ी है भाई, और अगर अल्फा की बात करते हो तो बिल्कुल टॉप एंड वेरिएंट की अगर मैं बात करता हूँ, जिसमें आप लोगों को पैनारोमिक सनरूफ मिल जाता है, आईसीवीटी जैसे फीचर मिल जाते हैं, तो वो आप लोग सामने देख पा रहे हो, ठीक है। ड्यूअल टोन वगैरह जो भी आप लोगों को चाहिए, तो फीचर अगर आप लोगों को चाहिए तो उसके टॉप एंड वेरियंट पर जाना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको एक ऐसी गाड़ी चाहिए कि भाई देखो एक बड़ी सी एसयूवी वाला फील भी हम लोगों को दे और साथ में हमें ऐसे फीचर मिल जाएं जिसके लिए भाई हम लोगों को ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है। रीज़न होता है, देखो बेसिक फीचर्स क्या होते हैं उसकी भी बात करूंगा। सबसे पहले गाड़ी में हम ज़्यादा पैसे क्यों देते हैं भाई, वो देते हैं ऐसी चीज़ों के लिए। ऐसी चीज़ से मेरा मतलब है भाई स्मार्ट की जैसे फीचर्स के लिए। तो ग्रैंड विटारा के बेसिक वेरिएंट में ही आप लोगों को स्मार्ट की देखने को मिल जाती है यार, देख सकते हो आप लोग। तो आप शौक ज़रूर हो गए होंगे कि ग्रैंड विटारा की बेसिक वेरिएंट यानी Sigma में आप लोगों को स्मार्ट की देखने को मिल जाती है। दो बटन इस पर होते हैं, लॉक का एंड अगेन आप लोगों का इस तरफ अगर दबाएंगे तो अनलॉक का स्विच आपको यहाँ पे अवेलेबल कराती है नेक्सा। अब बात करता हूँ मैं इस कार की फ्रंट प्रोफाइल से, जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है और भाई दिखाने लायक है, ठीक है। फ्रंट प्रोफाइल पे जैसे ही मैं इस गाड़ी के आता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये खड़ा है भाई इसका Sigma Variant, और अगर इस तरफ मैं बात करता हूँ तो ये खड़ा है इसका जेटा वेरिएंट। दोनों ही गाड़ियों में क्या डिफ्रेंशिएशन है वो बिल्कुल भी बताना मुमकिन नहीं है, ठीक है। बिल्कुल आप बता नहीं सकते कि दोनों कार में क्या डिफ्रेंशिएट आप कर नहीं पाओगे इन दोनों गाड़ियों को, ठीक है। इसका फ्रंट देख लो और इसका फ्रंट देख लो, ठीक है। डिफरेंस क्या है उसकी भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं बताता हूँ फ्रंट प्रोफाइल में आप लोगों को क्या मिल जाता है ग्रैंड विटारा के Sigma Variant में। यहाँ पे आप लोगों को थ्री डॉट डीआरएल देखने को मिल जाते हैं जो कि एलईडी हैं। इस तरफ आप लोगों को प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाता है जो कि आप लोगों का हेलोजन लाइटिंग के साथ है। ये एक डिफरेंस है, ओनली वन, और कोई डिफरेंस इसमें आपको दिखेगा नहीं। इस तरफ अगर बात करते हैं तो रफ ब्लैक फिनिश का बॉर्डर देखने को मिलेगा। बॉडी कलर आप लोगों को इसका बम्पर देखने को मिल जाता है। क्रोम का जो ट्रीटमेंट है गाड़ी में वो पूरा वैसे ही दिखेगा जो आप लोगों को टॉप एंड या जेटा वेरिएंट में ही देखने को मिलता है। ग्लॉस ब्लैक फिनिश में आप लोगों को इसकी ग्रिल देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। लिटरली बताऊं तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है भाई। सुजुकी के अगर लोगों की बात करते हैं तो बड़ा सा लोगो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलता है, बड़ा सा लोगो सॉरी। तो भाई ये सारी चीज़ें हैं। इसका प्लेट की अगर बात करते हो तो सिल्वर फिनिश में आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाती है। थम्सअप वाला वर्क नेक्सा इस टाइम पे अपनी गाड़ियों के साथ कर रहा है। तो यार देखो मैं कहता हूँ अगर इस कार के लिए आप लोग चौदह पंद्रह लाख रुपए खर्च कर रहे हो और छोटे मोटे फीचर्स के लिए आप लोग बहुत ज़्यादा अमाउंट दे रहे हो तो ये वर्थ it नहीं है इस कार पे, यानी कि Sigma Variant पे आप ग्रैंड विटारा के जा सकते हो। और क्यों जा सकते हो वो भी बात करेंगे। अब साइड प्रोफाइल में आता हूँ, मैं बात करता हूँ एक जो सिंगल डिफरेंशिएशन आप लोग साइड से इसमें जज कर सकते हो वो क्या है, वो है एलॉय व्हील। इस तरफ आप लोगों को दिख रहा होगा भाई डायमंड कट एलॉय व्हील आपको देखने को मिलेंगे, मशीन कट भी आप इसे कह सकते हो। लेकिन यहाँ पे अगर एलॉय की बात करते हैं तो वो मिसिंग है गाड़ी में, लेकिन आप लोगों को टायर मिल जाता है सेम प्रोफाइल का, अपोलो का टायर जो मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। Two fifteen sixty R seventeen की प्रोफाइल देखने को मिल जाती है जो कि जेटा वेरिएंट में भी आप लोगों को देखने को मिलेगी विद स्टील रिम और व्हील कैप के साथ। दोनों ही तरफ यानी फ्रंट में एंड बैक में आप लोगों को डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है इस गाड़ी में। एंड बात करते हैं इस तरफ जो आप लोगों को ब्लैक कलर की ग्लाइडिंग दिख रही है, ये ऑल्सो आप लोगों को एक ऑफ रोडर व्हीकल्स की फील जरूर देती है, यानी आप इससे छोटी मोटी ऑफ रोडिंग जरूर कर सकते हो। अब बात करते हैं इस तरफ भाई आप लोगों को ओ पे ही इसका साइड इंडिकेटर देखने को मिल जाता है गाड़ी में।
जो कि बहुत फैबुलस लग रहा है। बेस वेरिएंट में मैक्सिमम गाड़ियों में आप लोगों को फेंडर पे ही इसका साइट एंड इंडिकेटर देखने को मिल जाता है, जो कि थोड़ा सा ऑकवर्ड लगता है, ठीक है। हैंडल पे अगर बातें हैं तो बॉडी कलर मिलेंगे सेम आप लोगों को जेटा वेरिएंट की तरह ही। रिक्वेस्ट सेंसर बोथ साइड मिलेगा आप लोगों को, क्योंकि स्मार्ट की आ रही है गाड़ी में। पिलर्स की अगर बात करते हैं तो पूरा का पूरा रफ ब्लैक फिनिश में दिखेगा आप लोगों को, ग्लॉस नहीं है इस पर। मिरर यूवी कट है। बात करते हैं मिरर सेक्शन की तो one two three three section में मिररिंग करी गई है। क्वार्टर ग्लास काफ़ी वाइड दिया गया है, मैं कहूँगा साइज़ में काफ़ी बड़ा है और इसे एक प्रॉपर एसयूवी का फील ज़रूर दे रहा है, ठीक है। साइड से कुछ ऐसी लगती है कार। अब बैक प्रोफाइल में आ जाता हूँ तो देखो भाई टेल लैम्प की अगर बात करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे मिडिल में भी इसके टेल लैम्प देखने को मिल जाएंगे, जो कि अगेन कनेक्टिंग है, ठीक है। मैं जला के भी दिखाने वाला हूँ आप लोगों को। स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। मैंने आप लोगों को जब ग्रैंड विटारा के जेटा वेरिएंट की वीडियो बना करके दी थी, उस टाइम पे मैंने स्मार्ट हाइब्रिड और स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड दोनों को ही समझाया था। यहाँ पे स्मार्ट हाइब्रिड होने का रीज़न क्या है ये आप लोगों को ज़रूर समझ में आ गया होगा, बिकॉज ये टॉप एंड वेरिएंट नहीं है भाई, ठीक है। और जो आप लोगों का स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड है ना, वो आईसीवीटी में ही अवेलेबल कराती है नेक्सा, ये रीज़न भी है। और ये आप लोग जो वेरिएंट देख पा रहे हो ये है अपना मैनुअल ट्रांसमिशन में, ठीक है। अब बात करते हैं नीचे भी आप लोगों को टेल लाइट देखने को मिल जाती है, रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है, ठीक है। इस तरफ आप लोगों को सिल्वर कलर की इसका प्लेट देखने को मिल जाती है, चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर के साथ। अब बात करता हूँ इस तरफ ग्रैंड विटारा की बैजिंग, सुजुकी का लोगो, लाइटिंग लिटरली बहुत ज़्यादा सेक्सी लगती है इसकी। मैं इसे खोल के देख लेता हूँ क्या कुछ है भाई इसमें। तो जैसे ही भाई मैं इसे ऑन करता हूँ, यहाँ से मैं इसका बूट खोल लेता हूँ, ठीक है। तो बूट का जो भाई साइज़ है लिटरली थम्सअप वाला है। बूट कितना है कार में वो आप लोगों को विजिबल हो रहा होगा स्क्रीन पे। अब बात करता हूँ इसे बंद करके, तो भाई साइड में जैसे ही मैं आता हूँ तो यहाँ पे मेरे को दिख जाता है इसका फ्यूल टैंक। तो फ्यूल टैंक की कैपेसिटी कितनी है वो भी आप लोग देख पाओगे अपनी डिस्प्ले पे, ठीक है। अब अंदर जाने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें आप लोगों को डिफॉगर बेस वेरिएंट से ही देखने को मिल जाता है। वाइपर नहीं है, वॉशर नहीं है, वो मिस है क्योंकि बेस वेरिएंट भी है यार। छोटा मोटा कॉस्ट कटिंग तो आपको देखने को ज़रूर मिलेगी, कॉस्ट कटिंग नहीं कह सकते भाई, अब कम पैसे दे रहे हो तो फीचर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे स्पॉइलर पे हाई माउंट स्टॉप लैम्प की प्लेसमेंट दिखेगी, शार्क फिन एंटीना आपको गाड़ी में देखने को मिलता है। रूफ रेल बेसिकली नहीं है गाड़ी में, और इस कार में जो आप लोग उस तरफ देख पा रहे हो वहाँ पे भी आप लोगों को रूफ रेल देखने को मिलेगी, लेकिन जेटा वेरिएंट में मैं देख पा रहा हूँ रूफ रेल मिसिंग है, तो इसमें भी आप लोगों को रूफ रेल मिसिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। तो बैक से कुछ ऐसी लगती है, साइड से कुछ ऐसी लगती है अपनी कार, यानी ग्रैंड विटारा का सिग्मा वेरिएंट, ठीक है। बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, बहुत नेक्सा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, बताऊँ, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं डोर से, यानी कि ड्राइवर साइड जो डोर है, डबल टोन बेसिकली मैं इसे कह सकता हूँ, जिसमें मेरे को भाई ब्लैक कलर दिख रहा है और थोड़ा सा आइवरी, डार्क आइवरी कलर में से कह सकता हूँ। इस तरफ अगर बात करते हैं तो ग्लॉस फिनिश में आप लोगों को सिल्वर कलर देखने को मिलेगा, क्रोम डोर हैंडल देखने को मिलता है, चारों पावर विंडो, लॉक अनलॉक का बटन देखने को मिलेगा। और इस तरफ अगर बात करते हैं तो मिरर लॉक कर सकते हो। ORVM जो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है और जिसके लिए हम आफ्टर मार्केट दौड़ते चले जाते हैं वो है भाई ORVM को फोल्ड एंड अनफोल्ड भी कर सकते हो और ORVM को एडजस्ट आप इलेक्ट्रॉनिकली यहाँ से कर सकते हो। स्पीकर की प्लेसमेंट है पर स्पीकर मिसिंग है क्योंकि गाड़ी में म्यूजिक सिस्टम आप लोगों को नहीं मिलेगा बेसिक वेरिएंट में, ठीक है। लेकिन मिल क्या जाता है वो है भाई स्मार्ट की के साथ इंजन स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन मिल जाता है, हेडलाइट लेवलर इस तरफ देखने को मिल जाता है। अब जो फीचर बेस Variant में बेसिकली हमें नहीं दिखता है, स्मार्ट की तो हमें मिल गई, लेकिन बेस Variant में हमें नहीं मिलता है फीचर, उसकी भी बात कर रहे हैं। वो क्या है? वो है भाई ड्राइवर साइड की जो सीट है उसकी हाइट एडजस्ट आप लोग यहाँ से कर सकते हो, जो कि अगेन एक काम का फीचर है। डेड पेडल भी आप लोगों को गाड़ी में देखने को मिलेगा, जो आप विजिबल कर पा रहे होंगे। मैनुअल ट्रांसमिशन है, तीन तीन पेडल आप लोगों को जरूर दिख रहे होंगे। सो भाई अब मैं कार के अंदर आ गया हूँ और कार के अंदर जैसे मैं आया हूँ तो मेरे को दिखा है इसमें एक राउंड शेप का steering wheel fully black treatment के साथ, लेदर इसमें नहीं आता है। बात करते हैं इस तरफ तो आपको स्टीयरिंग व्हील पे ही भाई अपना इंफोटेनमेंट सिस्टम जो होता है उससे रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। सुजुकी का क्रोम में लोगो, अगेन राउंड शेप में क्रोम देखने को मिल जाता है। इस तरफ अगर बात करते हैं तो सिल्वर कलर की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है आप लोगों को दोनों ही साइड। यहाँ पे मैं इसे थोड़ा सा डुअल टोन भी कहना चाहूँगा because यहाँ पे क्रोम है, ये सारी चीज़ें, ये भी अपना क्रोम लग रहा है पूरा का पूरा। तो भाई यहाँ पे भी आप लोगों को सिल्वर कलर का जो अगेन आप लोगों को ग्लॉस में देखने को मिल जाता है ट्रीटमेंट दिखेगा, तो बहुत अच्छा स्टीयरिंग व्हील है। और कमाल की बात पता है क्या है? कमाल की बात भाई ये है, ठीक है, स्टीयरिंग व्हील आप लोगों को टिल्ट है और टेलीस्कोपिक भी देखने को मिल जाता है इस वाले Variant में, ठीक है, देख सकते हो आप, यानी कि टिल्ट स्टीयरिंग व्हील और टेलिस, टेलीस्कोपिक दोनों का ही आप लोगों को फीचर देखने को मिलेगा। इस तरफ अगर बात करते हैं राइट वाली नोब पे तो हेडलाइट रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक हेडलाइट नहीं मिलती है, कोई दिक्कत नहीं, मुझे चाहिए भी नहीं भाई। प्राइस भी तो देखो यार, दस लाख सत्तर हजार रुपए मात्र में आप इस गाड़ी एक्सोरूम प्राइस पे अपने घर लेके जा सकते हो। इस तरह वाइपर रिलेटेड कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, ऑटोमेटिक वाइपर यहाँ पे भी मिसिंग मिलेंगे आप लोगों को। हैजार्ड लाइट आप यहाँ से ऑन कर सकते हो कार की। इस तरफ अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आप लोगों को इंफोटेनमेंट सिस्टम आफ्टर मार्केट या कंपनी फिटेड दोनों में से आपके पास ऑप्शन है, कुछ भी लगा सकते हो। वेंट देखने को मिलेगा, वेंट पे आप लोगों को सिल्वर कलर की जो है वो आप लोगों को थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट देखने को मिलेगा। अगर एसी की बात करते हैं कार में तो ऑटोमेटिक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। बेस Variant में ऑटोमेटिक मिल रहा है, जैसे बलेनो में मिल जाता है आप लोगों को, तो कोई इशू नहीं है, ठीक है। ट्रैक्शन कंट्रोल है, आइडियल स्टार्ट एंड स्टॉप का बटन है, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट अगेन आप लोगों के लिए यहाँ पे नेक्सा इंट्रोड्यूस करती है, ठीक है। यूएसबी चार्जिंग नहीं है, लेकिन इसे भी आप लोग लगवा सकते हो, मोबाइल जरूर रख सकते हो, डीप स्पेस है। फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन जो कि अगेन आप लोगों का बिल्कुल सिंपल, इसका जो हैंडल है ना बिल्कुल सिंपल दिया गया है, ठीक है। पार्किंग ब्रेक आप लोगों को यहाँ पे अवेलेबल कराती है, नेक्सा दो का फोल्डर दिए हैं। इस तरफ आते हैं तो आर्म रेस्ट बेस Variant में दिया गया है यार, तो क्या चाहिए, काम के सारे फीचर गाड़ी में मिल रहे हैं यार। ये चीज तो हम आफ्टर मार्केट दस बीस पच्चीस हजार रुपए में आराम से लगा सकते हैं, पंद्रह हजार रुपए में भी विद स्पीकर हम यहाँ पे touch screen infotainment system fit करवा सकते हैं आफ्टर मार्केट जाकर के, ठीक है। जितना बजट है उतना काम करवाइए, ठीक है। आईआरवीएम पे आते हैं तो यहाँ पे मेरे को जो आईआरवीएम दिख रहा है भाई, ये डे एंड टाइम मैनुअली आप इसे एडजस्ट कर सकते हो। लाइटिंग की अगर यहाँ पे बात करते हैं तो भाई हेलोजन रीडिंग लाइट के साथ आप लोगों को दिखेगी माइक का प्लेसमेंट है। इस तरफ अगर बात करते हैं तो वैनिटी मिरर आपको देखने को मिलेगा विदाउट लाइटिंग के साथ, ठीक है। अब मैं इस तरफ अगर बात करता हूं तो अगेन एयरबैग की बैजिंग के साथ मेरे को वैनिटी मिरर देखने को मिल जाता है विदाउट लाइटिंग के साथ।
ठीक है, ये कुछ है भाई इंटीरियर का, इसका जो एक तरीके से डैशबोर्ड लेआउट है वो कुछ ऐसा दिखता है, बहुत परफेक्शन के साथ दिया गया है। अब मैं डोर्स पे आ जाता हूँ तो डोर्स पे भाई मेरे को ना यहाँ पे सॉफ्ट टच का ट्रीटमेंट भी देखने को मिल जाता है, जो कि अगेन लिटरली बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। इस तरफ आप देख पा रहे हो ये पूरा पूरा फील करा रहा है कि यहाँ पे लेदर लगा हुआ है, लेदर नहीं है लेकिन फील पूरा पूरा करवा रहा है, ठीक है। लेकिन अगेन यहाँ पे आप लोगों को फैब्रिक का जो इस्तेमाल किया गया है, जो ट्रीटमेंट दिया गया है, वो बहुत ज़्यादा औसम है। आप लोगों को बॉटल होल्डर कैपेसिटी चारों डोर पे मिल जाती है, कुछ स्पेस देखने को मिल जाता है। इस तरफ मारुति की एक अच्छी बात लगती है मुझे कि थोड़ा सा स्पेस यहाँ पे भी देने की कोशिश करती है, और हैंडल की जो आप लोगों को एक तरीके से पकड़ है, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। मैं बताऊँ इसको बंद करने में जो दिक्कत आप लोगों को कुछ भी नहीं होने वाली, देख सकते हो आप, ठीक है। कंफर्टेबली आप लोग अपना डोर लॉक एंड अनलॉक कर सकते हो, ठीक है। कार में जो इंटीरियर को एक तरीके से इम्प्रेसिंग बनाने के लिए या इंटीरियर को भाई लग्जूरियस फील करवाने के लिए छोटे-छोटे क्रोम के ट्रीटमेंट गाड़ी में किए गए हैं। अब आप इसी की बात कर लो, ये क्या मतलब, मेरा कहने का मतलब है भाई इसकी एमआईडी, ठीक है। जैसे ही मैं ओपन करता हूं तो आपको लग रहा है कहीं से भी कि ये बेस Variant की आप लोग एमआईडी ऑन कर पा रहे हो। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर अगर किसी गाड़ी का ऑन कर रहे हो तो आपको बेसिक Variant वाली फील दे रहा है। भाई मुझे तो नहीं लग रहा है। भाई कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें किस किस भाई को ये पसंद आया, ठीक है। टैकोमीटर, स्पीडोमीटर ऑल्सो गाड़ी में दिया गया है, बीच में छोटी सी एमआईडी दी गई है जो बहुत सारे फीचर्स आप लोगों को दे रही है। बात करूं भाई मैं इसकी तो लिटरली थम्स अप वाली बात है, बहुत ज़्यादा फैबुलियस लग रहा है। और फीचर्स, ठीक है, फीचर्स पे आते हैं तो यहाँ देख सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो इंजन, मोटर, बैटरी, जो आप लोगों का स्मार्ट हाइब्रिड वाले टेक्नोलॉजी है वो सारी की सारी यहाँ पे आप लोगों को फील हो जाएगी क्या है क्या नहीं है, ठीक है। बहुत ज़्यादा फैबुलियस लग रहा है भाई मेरे को, बहुत ज़्यादा लिटरली। मैं ना दस में से दस नंबर देना चाहूँगा इसके Sigma Variant को, इंटीरियर वाइज और एक्सटीरियर वाइज दोनों, ठीक है। बात करते हैं भाई क्या कुछ नया है गाड़ी में, तो भाई देखो ये जो सिटिंग कंफर्ट आप लोगों को मिल रही है ना, ये जेटा Variant में भी आप लोगों को सेम सिटिंग कंफर्ट देखने को मिल जाता है। फैब्रिक की सीटें ज़रूर हैं, इस पर आप लोग सीट कवर लगाओगे, लेकिन जो सीट का एक तरीके से कुशनिंग है, जो सीट का ट्रीटमेंट है भाई, वो नेक्स्ट लेवल का है, ठीक है। एक और जो डिफरेंशिएट इस गाड़ी में आप कर सकते हो जेटा Variant से, वो है भैया अल्फा Variant से सिक्स एयरबैग नहीं मिलते हैं आपको इस कार के साथ, आप लोगों को इसमें दो ही एयरबैग देखने को मिल जाते हैं। नो डाउट कोई दिक्कत नहीं है, मैं लिटरली बता रहा हूँ। डैशबोर्ड लेआउट की अगर बात करते हैं तो total hard touch plastic material आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं उस फीचर की जो इसे एक लिटरली एसयूवी वाला फील देता है, वो है भाई ड्राइविंग प्लेजर। अगर आप इस कार के ड्राइविंग सीट पे बैठ जाते हो और अगर मैं अपनी ड्राइविंग को ड्राइविंग सीट को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लूँ, तो यहाँ पे मैं बैठा हुआ हूँ, थोड़ा सा आगे मैं निकाल लेता हूँ सीट को। अब मैं प्रॉपर अपने ड्राइविंग स्टाइल की तरीके से बैठा हुआ हूँ, तो यहाँ पे भाई मेरे को बोनट पूरा पूरा विजिबल हो रहा है, आप लोग भी देख सकते हो पूरा बोनट विजिबल है भाई, कोई दिक्कत नहीं, विजिबिलिटी की कोई कमी नहीं है। ग्लास सेक्शन काफ़ी वाइड है, लिटरली थम्सअप वाली बात है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है गाड़ी में, ठीक है। और मेरे को जो फील आ रहा है ना कार में, वो एक नंबर का है, ठीक है। ग्लव बॉक्स खोल के देखता हूँ तो भाई स्पेस है, बहुत डीप नहीं कह सकता, लेकिन कॉम्पैक्ट स्पेस आप लोगों को ज़रूर दिया गया है।
सो भाई जैसे बैक डोर पे मैं आया हूँ तो यहाँ पे जो डोर है मुझे, ये थोड़ा इसकी ओपनिंग कम है। टाटा की कार में 90 डिग्री खुल जाता है, लेकिन इसे 90 नहीं कह सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी आप लोगों को ड्यूअल टोन वाला जो फील है वो पूरा पूरा कराया है नेक्सा ने। इधर अगर बात करते हैं तो ग्लॉस फिनिश में आप लोगों को सिल्वर ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है, क्रोम डोर हैंडल देखने को मिल जाता है, कुछ स्पेस है, सॉफ्ट टच है और ये अगेन फील सॉफ्ट टच वाली देगा, ठीक है। अब बात करते हैं स्पीकर नहीं है लेकिन बोटल होल्डर जरूर है गाड़ी में। यहाँ पे बैठता हूँ मैं और आप लोगों के साथ फिर बात करते हैं। तो भाई जैसे मैं गाड़ी में बैठा हूँ तो लग रहा है कि मैं एक एसयूवी में बैठा हूँ। जब भी भाई मैं अपनी बलेनो में बैठता हूँ तो मेरे को फील करवाती है कि लिटरली एक रियल हैचबैक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जैसे मैं बैठा हूँ ना तो मेरे को लग रहा है कि ये एक रियल कि प्रॉपर एसयूवी में बैठे हुए हो, ठीक है। अगर फ्रंट की बात करते हैं तो भाई फ्रंट सीटों पे आप लोगों को एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं, लेकिन बैक वाली जो सीटें हैं उस पे भी आप लोगों को एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। और दो नहीं है भाई, तीन तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं। तो सेफ्टी वाइज जो लोग डाउट करते हैं मारुति की कार खरीदने से पहले, उन लोगों को मैं बता दूं कि यहाँ पे जो तीन तीन हेडरेस्ट आपको दिए गए हैं, ये अगेन सेफ्टी वाइज भी एक प्लस पॉइंट है। हेडरेस्ट के साथ साथ आप लोगों को एक एक्स्ट्रा यानी कि तीन तीन सीट बेल्ट का भी आप लोगों को ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे। अब बात करते हैं इस वाले फीचर की, तो क्या ही कहना यार, आर्म रेस्ट भी आप लोगों को बैक में दिया गया है और ऐसे ही खाली नहीं छोड़ा गया है, कप होल्डर भी दिया गया है। यानी कि अगर आप जाम को लेकर के गाड़ी चलाते हो, जाम भर के गाड़ी चलाते हो, तो आप लोगों के लिए भाई आनंद है भाई। सो भाई sorry I am just kidding. अब बात करते हैं बैक प्रोफाइल में भी आपको एसी वेंट दिया गया है, ब्लोअर की स्पीड आप कम ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन चार्जिंग जो पोर्ट है वो मिसिंग है गाड़ी में, कुछ स्पेस ज़रूर है, ठीक है। यानी कि यूएसबी चार्जिंग या टाइप सी जैसे फीचर आप लोगों को इस कार में देखने को नहीं मिलेगा, उसके लिए आप लोगों को थोड़ा सा पैसा खर्च करना पड़ेगा आफ्टर मार्केट और इसमें आप लोगों को फिक्स करवाने पड़ेंगे, ठीक है। सिटिंग कंफर्ट नेक्स्ट लेवल का है भाई, जो मारुति की गाड़ियों में ऑल्सो रहता है। अगर बात करते हैं स्पेस की, तो देखो मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग टू, अपने ड्राइविंग बिहेवियर के अकॉर्डिंग टू सीट को एडजस्ट किया हुआ है और उसके बाद भाई देखो स्पेस क्या है यार, क्या स्पेस है यार, लिटरली बता रहा हूँ। तो स्पेस रिच गाड़ी से कह सकते हैं हम लोग, इसमें कोई शक नहीं है। इस तरफ रीडिंग लाइट हेलोजन में है। हैंडल की अगर बात करते हैं तो अगेन वही भाई आप लोगों के वन टू एंड थ्री है, ड्राइवर साइड नहीं मिलता है। हाँ, इसकी सीट जो बेल्ट है उसे आप लोग एडजस्ट जरूर कर सकते हो मैनुअली, ठीक है। तो जिस हिसाब से आपकी हाइट है, जिस हिसाब से आप अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो भाई, वो जरूर रहने वाली है। अगेन कार बहुत रूमी है, कोई दिक्कत नहीं है, विजिबिलिटी नेक्स्ट लेवल की है, एसयूवी वाला फील जरूर आप लोगों को ये गाड़ी करवाती है, ठीक है। तो भाई सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो इस कार में आप लोगों को 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल जाता है। देखिए अगर पावर और टॉर्क की बात करते हो, स्क्रीन पे ज़रूर दिख रहा होगा कितनी पावर कितना टॉर्क की इंजन आप लोगों के लिए है। काफ़ी अच्छी पावर है, काफ़ी अच्छा टॉर्क है और मारुति अपने इस 1500 सीसी के इंजन को बहुत सी गाड़ियों में इंट्रोड्यूस करते हैं, या मारुति के इंजन पर शक नहीं किया जा सकता। अब आते हैं मेन मुद्दे यानी कि प्राइसिंग पे। तो अगर इस गाड़ी के प्राइस की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं अभी खड़ा हूँ भाई शाकुंभरी ऑटोमोबाइल देहरादून, जो कि चक्रोता रोड पे है, आप लोग देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे। यहाँ पे अगर ग्रैंड विटारा के Sigma Variant के एक्स शोरूम की प्राइस कर, आ, की बात करता हूँ मैं तो आप लोगों को दस लाख सत्तर हज़ार रुपये मात्र इसके एक्स शोरूम प्राइस आपको पे करना पड़ेगा और इस गाड़ी को आप बुक करवा सकते हो। अगर ऑन रोड प्राइस की आप इस गाड़ी की बात करते हो तो बारह लाख पिचासी हज़ार रुपये मात्र में आप इस कार को अपना बना सकते हो। तो आइए गाड़ी बुक करवाइए और अपने घर लेके जाइए। तो वीडियो कैसी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना भाई कि ग्रैंड विटारा का Sigma Variant आप लोगों को पसंद आया है या नहीं आया है, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.